आज का जो वीडियो है बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो है। इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो में ये जो आपके सामने क्वेश्चन दिख रहा है बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है probability से, जो कि आपके परीक्षा जो लास्ट चैप्टर है उससे ये प्रश्न हमेशा आपको, मतलब हम बिहार बोर्ड से बिलोंग करते हैं, ऐसे एनसीईआरटी का सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। तो बिहार बोर्ड में जब हम भी एग्जाम दे रहे थे उस टाइम भी एक क्वेश्चन आया हुआ था और इसको बिहार बोर्ड में बार बार पूछा जाता है, अदर बोर्ड में भी पूछा जाता है। क्यों? क्योंकि ये एनसीईआरटी का ही एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसलिए जिस बोर्ड से आप होंगे वो देखना बहुत ज़रूरी है इस क्वेश्चन को, ठीक है। इसको देखना नहीं भूलना है, क्योंकि एनसीईआरटी हम पढ़ाते हैं और एनसीईआरटी से ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सारे बोर्ड में आएंगे आएंगे, ठीक है, इसको छोड़ना नहीं है। क्वेश्चन क्या है कि ए कहता है साठ परसेंट तथा बी कहता है नब्बे परसेंट सत्य बोलता है। क्या है? ए साठ परसेंट सत्य बोलता है और बी नब्बे परसेंट सत्य बोलता है। कह रहा है कि तो किसी एक ही तथ्य पर, मतलब एक ही बात को किसी एक ही तथ्य पर दोनों में विरोधाभास होने की क्या प्रतिष्ठा है। कह रहा है कि ए जो है साठ परसेंट सत्य बोलता है, बी नब्बे परसेंट सत्य बोलता है, और एक ही तथ्य पर ये दोनों बात करता है, यानी सत्य जो बोल रहा है एक ही बात के लिए बोल रहा है। तो आपसे बोल रहा है कि दोनों में विरोधाभास होने की क्या प्रतिष्ठा। विरोधाभास करने का मतलब देखो, विरोधाभास करने का मतलब होता है जब ए सत्य बोल रहा होगा तो बी असत्य बोल रहा होगा, जब बी सत्य बोल रहा होगा तो ए असत्य बोल रहा होगा। ये होता है विरोधाभास का मतलब, ठीक है। अभी आगे आपको अच्छे से समझ में आएगा, पहले ध्यान से देखिए। जो पहले कहा है ए पर साठ परसेंट सत्य बोलता है, उसका प्रतिशत निकालिए। सबसे पहले एग्जाम में क्या करेंगे, ऐसे सॉल्यूशन लिख करके या हल लिख करके ऐसे कर लेंगे, ठीक है। अब लिखिए, लिखेंगे कि जब ए सत्य बोल रहा हो, बोल रहा हो तो जब ए सत्य बोल रहा हो तो उसका probability हो जाएगा, यानी P A equal to A हो जाएगा कितना परसेंट है, साठ परसेंट, तो ए हो जाएगा साठ बटे सौ, कटा देंगे इसको दो से दो तीन छः, दो पाँचे दस, यानी ए आ जाएगा तीन बटे पाँच। जब ए सत्य बोल रहा था तो probability तीन बटा पाँच हुआ। जब अब ये असत्य बोल रहा होगा, एक बार सत्य बोलेगा एक बार असत्य बोलेगा। जब ए सत्य बोल रहा है तो इतना आया, जब असत्य बोल रहा होगा तो असत्य बोल रहा हो तो असत्य कौन, ए असत्य बोल रहा हो तो क्या हो जाएगा, असत्य के लिए पी ए डैश कर देंगे। पी ए डैश मतलब असत्य बोल रहा है। पी ए डैश का फॉर्मूला हो जाएगा वन माइनस पी ए, जो कि probability में पढ़ाया गया है। पी ए डैश का formula one minus P A हो जाएगा और डैश किसके लिए, असत्य के लिए। जब इसको सॉल्व करेंगे तो वन का वन और पी ए का वैल्यू आया है तीन बटे पाँच, इसको हल करेंगे तो ये हो जाएगा पाँच और यहाँ से पाँच माइनस तीन और ये हो जाएगा दो बटे पाँच। असत्य बोल रहा हो तो P A dash equal to दो बटे पाँच आ गया। ए का काम हो गया। अब क्या कहा गया है, बी के लिए। अब लिखेंगे जब बी सत्य बोल रहा हो तो, सत्य बोल रहा हो तो पी बी हो जाएगा। तो पी बी कितना हो जाएगा, नब्बे परसेंट है ना, नब्बे बटे सौ कटा देंगे तो यह आ जाएगा नौ बटे दस। जब अब असत्य बोल रहा हो तो लिखेंगे असत्य बोल रहा हो तो, असत्य बोल रहा हो तो पी बी डैश, तो ये क्या हो जाएगा one minus A B P B. तो वन का one P B, P B का वैल्यू नौ बटा दस ना, तो ये हो जाएगा नौ बटा दस। इसको हल करोगे एलसीएम दस भाग दोगे दस माइनस वन और ये हो जाएगा एक बटे दस। देखो हमने ए सत्य बोल रहा तो तीन बटा पाँच आया, जब ए असत्य बोल रहा है तो दो बटा पाँच हुआ, जब बी सत्य बोल रहा है नौ बटा दस हुआ, जब बी असत्य बोल रहा है तो एक बटा दस हुआ। आपसे बोला गया है कि विरोधाभास होने की प्रायिकता बताइए। तो विरोधाभास कहने का मतलब क्या, जब ए सत्य बोल रहा होगा तो बी असत्य बोल रहा होगा, जब ए सत्य असत्य बोल रहा होगा तो बी सत्य बोल रहा होगा, उल्टा होने के लिए। तो लिखेंगे विरोधाभास, विरोधाभास, विरोधाभास मतलब एक दूसरे क्या उल्टा। तो विरोधाभास का फॉर्मूला हो जाएगा, एक बार जब ए सत्य बोल रहा होगा तो इसके साथ बी क्या बोल रहा होगा, असत्य, तो पी बी डैश हो जाएगा। प्लस जब ए असत्य बोल रहा होगा, जब ए असत्य बोल रहा होगा तो बी सत्य बोल रहा होगा, पी बी हो जाएगा। अब इसको रखो, पी ए का मान तीन बटे पाँच और पी बी का मान पी, पी बी डैश यानी असत्य नौ बटा दस है। अब plus P A dash, A dash देखो तो दो बटे पाँच है, और पी बी यानी सत्य नौ बटा नौ बटा कितना, नौ बटा दस, नहीं यहाँ पर क्या होगा, यहाँ तो मिस्टेक हो रहा है शायद। पी बी डैश का मान एक बटा दस है, यहाँ पर सॉरी यहाँ एक बटा दस है और यहाँ पर नौ बटा दस होगा, उल्टा लिखा गया था, ठीक है। अब इसका हमने मान रख लिया। अब देखो इसको हल करो, हल करेंगे तो कितना हो जाएगा, जब इसको हल करेंगे तो ये हो जाएगा तीन बटे तीन बटे दस पचे पचास, ठीक है। अब प्लस इसको करेंगे तो दो पाँचे दो पाँचे दस, तो ऊपर हो गया नौ और नीचे हो गया पचास पच्चीस। इसको हल करेंगे पच्चीस और पचास, पच्चीस और पचास का एलसीएम पचास हो जाएगा। इसको भाग देंगे दो बार में, तीन दूनी छः, नहीं तीन ही होगा क्योंकि पचास को भाग देंगे एक बार में तो तीन, अब प्लस इसको भाग देंगे दो बार में नौ दूनी अठारह, अठारह तीन इक्कीस, इक्कीस बटे पचास आ गया। इक्कीस बटा पचास जो आया वो विरोधाभास हुआ, लेकिन आपको क्या बताना है, इसका प्रतिशत भी बताना है, विरोधाभास का परसेंट बताना है। तो क्या लिखेंगे इस बार, विरोधाभास, विरोधाभास परसेंट बराबर क्या हो जाएगा, इक्कीस बटा पच्चीस विरोधाभास है, इसका परसेंट निकालना है, सौ से गुना कर देंगे, जीरो जीरो कैंसिल, यहाँ से पाँच दूनी दस यानी इक्कीस दूनी बयालीस प्रतिशत आपको इसका रिजल्ट आ जाएगा। विरोधाभास होने की प्रायिकता जो होगी बयालीस परसेंट होगा। तो अब मैं आप लोग को एक क्वेश्चन देता हूँ, उस क्वेश्चन को आप लोग को बनाना होगा। क्यों? क्योंकि इस तरह का प्रश्न हमेशा पूछे जाते हैं। ये हमारे एनसीईआरटी का, ठीक है, एनसीईआरटी का बेस्ट क्वेश्चन है, ठीक है। और साथ में चैप्टर कौन सा, थर्टीन यानी probability से, प्रायिकता से। तो इस क्वेश्चन को छोड़ना नहीं है। अभी जो क्वेश्चन देंगे जस्ट इसी तरह से बनेंगे और हमेशा हमेशा पूछे जाते हैं इस तरह का प्रश्न, बिल्कुल नहीं छोड़ना है, ठीक है। और लॉन्ग में आएगा, ध्यान रखिएगा, ये लॉन्ग में ही प्रश्न आएगा। तो हम उस क्वेश्चन को स्क्रीनशॉट लगा देते हैं, उसको बना करके जरूर आप लोग कमेंट बॉक्स में उसका आंसर कमेंट कर दीजिएगा, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।